Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 22 अक्टूबर, देखेंगे आज के पूरे करेन्ट अफेयर्स। उससे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों कि हमारे कल के करेन्ट अफेयर्स नोट्स के विनर हैं आर्ची प्रिंसेस। आर्ची जी, आप हमें free online study point at the rate Gmail पे मैसेज करिए, ईमेल करिए, आपको मैं नोट सेंड कर दूंगा। दोस्तों मैं यदि आपको नहीं पता तो आपको बता दूं, यदि आपको भी हैंड रिटन करेन्ट अफेयर्स का नोट चाहिए तो आज आप इस वीडियो में पांच करेन्ट अफेयर्स के क्वेश्चंस का आंसर लिखिए कमेंट बॉक्स में डिटेल में, और यूनिक और बेस्ट आंसर लिखिए, आप भी पा सकते हैं करेन्ट अफेयर्स के हैंड रिटन नोट्स। और दोस्तों यदि आप कंटेस्ट में पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, क्योंकि इस वीडियो में आपसे कभी भी पांच वो सवाल पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। और वीडियो को लाइक जरूर कर दें यदि आप पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर कर दें, कमेंट आपको जरूर लिखना है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ, तो आप Unacademy का लर्निंग है प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और उसमें online study point search करके आप फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दें, तो उस लिंक पर भी डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे करेन्ट अफेयर्स की वीडियोज़ आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज करेन्ट अफेयर्स। और दोस्तों जो आज के विनर्स होंगे उसका मैं अनाउंसमेंट कल की यानी नेक्स्ट वीडियो में यानी ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर की वीडियो में नाम अनाउंसमेंट करूँगा, तो आप वीडियोज़ को रेगुलर जरूर देखा करें। चलिए पहला क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, नई दिल्ली में राष्ट्र के लिए राष्ट्रीय पुलिस मेमोरियल का उद्घाटन किसने किया है? तो दोस्तों नई दिल्ली में राष्ट्र के लिए राष्ट्रीय पुलिस मेमोरियल का उद्घाटन किया है prime minister Modi ji, Narendra Modi ji. Option C right हो जाएगा। देखिए आपको बता दें प्रधानमंत्री मोदी जी ने नई दिल्ली में राष्ट्र को राष्ट्रीय पुलिस मेमोरियल यानी एनपीएम समर्पित किया है, उद्घाटन किया। इसे आज़ादी के बाद से पुलिस कर्मियों द्वारा किए गए सर्वोच्च बलिदान की मान्यता में बनाया गया है। आपको बता दें देश की स्वतंत्रता स्वतंत्रता के बाद इस वर्ष 424 लोगों ने अपनी जान गंवा दी, चौंतीस हज़ार आठ सौ चौवालीस पुलिसकर्मी शहीद भी हुए हैं। आपको बता दें कि शांति पथ के उत्तरी छोर पर यानी चाणक्य चाणक्यपुरी में छः सिक्स पॉइंट वन टू एकड़ ज़मीन पर यह स्मारक बनाया गया है। और राष्ट्रीय पुलिस मेमोरियल को केंद्रीय मूर्तिकला ग्रेनाइट ने एक टुकड़े से बना 30 फीट मोनोलिथ है जिसका वजन दो सौ अड़तीस टन है, वजन है दो सौ अड़तीस टन। तो नई दिल्ली में किया है मोदी जी ने उद्घाटन, तो आपको फैक्ट याद रखना है। नई दिल्ली में राष्ट्र के लिए राष्ट्रीय पुलिस मेमोरियल का उद्घाटन किया है प्राइम मिनिस्टर मोदी जी। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्र ब्रांड्स 2018 रिपोर्ट के मुताबिक भारत को मूल्यवान राष्ट्रीय ब्रांडों में कौन सा स्थान हासिल हुआ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नौवां, ठीक है, नाइन्थ। देखिए आपको बता दें कि ब्रांड फाइनेंस एक प्रमुख ब्रांड मूल्यांकन और रणनीति परामर्श द्वारा जारी राष्ट्र ब्रांड 2018 नामक एक रिपोर्ट के मुताबिक भारत ने शीर्ष 50 मूल्यवान राष्ट्रीय ब्रांडों में से नौवां रैंक हासिल किया है, ठीक है, इंडिया को नौवीं रैंक हासिल हुए है। आपको बता दें कि लास्ट ईयर इस रिपोर्ट में भारत को आठवां स्थान प्राप्त होता है, एट्थ रैंकिंग थी और ब्रांड वैल्यू में फाइव परसेंट की बढ़ोतरी के बावजूद नौवें स्थान पर पहुंच गया है, ठीक है। आपको बता दें कि 2017 में भारत की ब्रांड वैल्यू दो हज़ार छियालीस अरब डॉलर थी और 2018 में दो हज़ार एक सौ उनसठ अरब डॉलर हो गया है।
इसके अलावा दोस्तों यूएस पच्चीस हज़ार आठ सौ निन्यानवे अरब डॉलर की ब्रांड वैल्यू के साथ सूची में टॉप पर है, सबसे ऊपर पर, ठीक है? पच्चीस हज़ार आठ सौ निन्यानवे अरब डॉलर के साथ टॉप पर है और आपको फ़र्स्ट नंबर का याद रखना है और भारत की रैंकिंग याद रखनी है। इसमें इंडिया नाइन्थ नंबर पर है। और इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि लास्ट ईयर ट्वेंटी थ्री परसेंट की बढ़ी है। चीन आपको बता दें कि बारह हज़ार सात सौ उन्यासी अरब डॉलर के साथ ब्रांड वैल्यू के साथ दूसरे स्थान पर है, सेकंड नंबर पर चाइना। और चीन के ब्रांड वैल्यू में पिछले वर्ष से ट्वेंटी फाइव परसेंट की वृद्धि देखी गई है, ठीक है। इंडिया का नाइन्थ नंबर पर है, शीर्ष टॉप पर है अमेरिका, सेकंड नंबर पर है चाइना। तो राष्ट्र ब्रांड दो हज़ार अठारह रिपोर्ट के अनुसार इंडिया को मूल्यवान राष्ट्रीय ब्रांडों में नौवां स्थान हासिल हुआ है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। स्वर्गीय प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पर कितनी हिमालय चोटियों के नाम रखा जाएगा? तो चार हिमालय चोटियाँ, ठीक है, फोर। देखिए आपको बता दें कि उत्तरकाशी जिले में गंगोत्री ग्लेशियर के पास चार हिमालयी चोटी का नाम पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर रखा गया है। रतनवन घाटी में सुदर्शन और सैफी चोटियों के पास स्थित चोटियों को अटल वन, टू, थ्री और फोर नाम दिया गया है, ठीक है, one, two, three, four, Atal one, Atal two, Atal three, Atal four. आपको बता दें कि चोटी छः हज़ार पाँच सौ सत्तावन मीटर, छः हज़ार पाँच सौ छियासठ मीटर, छः हज़ार एक सौ साठ मीटर और इकसठ सौ मीटर पर गंगोत्री ग्लेशियर के दाहिनी तरफ स्थित है। इसके अलावा आपको बता दें कि चढ़ाई के बाद लौटने वाली टीम ने प्रत्येक चोटियों पर राष्ट्रीय तिरंगा फहराया था। देखिए दोस्तों आपको पता है कि साबरमती घाट गुजरात का नाम बदल कर अब अटल घाट रखा गया, ठीक है। साबरमती घाट का नाम जो कि बदल कर अब अटल घाट रखा गया है। इसके अलावा छत्तीसगढ़ नई रायपुर की राजधानी का नाम बदल कर अब अटल नगर रखा गया, ठीक है। छत्तीसगढ़ की नई रायपुर की नई राजधानी का नाम बदलकर अब अटल नगर रखा गया है। फैक्ट आपको याद रखना है। स्वर्गीय प्राइम मिनिस्टर अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पर कितनी हिमालय चोटियों का नाम रखा जाएगा? चार, ठीक है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन है, चीन से किस उत्पाद के आयात पर भारत ने अक्टूबर 2018 में एंटी डंपिंग शुल्क लगाया है? राइट आंसर है ऑप्शन सी इस्पात। आपको बता दें कि 19 अक्टूबर 2018 को केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने कुछ चीनी इस्पात उत्पादों पर पाँच साल के लिए 44.89 अरब डॉलर से 185.51 डॉलर प्रति टन तक जो डंपिंग शुल्क लगाया है। और आपको बता दें कि चीन से होने वाले सस्ते आयात से घरेलू कंपनियों की रक्षा करने के लिए यह कदम उठाया गया है, ठीक है। तो चीन से किस उत्पाद के आयात पर भारत ने अक्टूबर 2018 में एंटी डंपिंग शुल्क लगाया? इस्पात, ठीक है, इस्पात के आयात पर। चीन की बात करें तो राजधानी है बीजिंग, राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग और चीन आपको पता है जनसंख्या की दृष्टि से विश्व में प्रथम स्थान पर है। और बात करें अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से तो रूस, रूस फर्स्ट नंबर पर है एरिया की दृष्टि से, population wise China number one है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस क्षेत्रीय समूह के साथ चीन ने अपने पहले समुद्री अभ्यास का आयोजन करेगा?
दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option B, association of South East एशियाई नेशंस, आसियान, ठीक है। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि चीन मलेशिया के निकट स्ट्रेट ऑफ मलक्का द्वीप में 20 अक्टूबर से 9 दिन का संयुक्त नौसेना अभ्यास आयोजित करेगा और एसोसिएशन ऑफ साउथ ईस्ट एशियाई नेशंस यानी आसियान के साथ चीन अपने पहले समुद्री अभ्यास का नाम पीस एंड फ्रेंडशिप 2018 रखा है। इसका नाम क्या है? पीस एंड फ्रेंडशिप 2018। तो किस क्षेत्रीय समूह के साथ चीन अपने पहले समुद्री अभ्यास का आयोजन करेगा? ये करेगा आसियान के साथ, यानी एसोसिएशन ऑफ साउथ ईस्ट एशियाई नेशंस। अब देख लेते हैं जो आज के सवाल हैं जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में डिटेल के साथ यूनिक बेस्ट आंसर लिखना है, किसी का कॉपी नहीं करना है, आपको हैंड रिटन नोट्स मैं सेंड कर दूंगा जो भी विनर्स रहेगा। चलिए पहला क्वेश्चन है, परमाणु ऊर्जा आयोग का नया गठन, नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? परमाणु ऊर्जा आयोग का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शन दे रखे हैं, फटाफट पूरे डिटेल के साथ लिखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, टोरंटो फिल्म फेस्टिवल का प्रतिष्ठित Critics People's Choice Midnight Madness award किस फिल्म ने जीता है? ऑप्शन दे रखा है, फटाफट कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, हाल ही में स्वतंत्र भारत की पहली महिला आईएएस अधिकारी का निधन हो गया, उनका नाम क्या है? यदि आप डेली करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस देखते हो तो आपको आंसर सारे आंसर पता होंगे, मैंने हर वीडियो में बताया है। 2022 के एशियाई पैरा खेलों की मेजबानी कौन सा देश किया? ये ऑप्शन दे रखे हैं, फटाफट लिखिए पूरे डिटेल के साथ। लास्ट क्वेश्चन है, सिंगापुर ग्रां प्री 2018 किस खिलाड़ी ने जीता है? ये ऑप्शन दे रखे हैं, वीडियो पॉज करके भी आप लिख सकते हैं आंसर, क्वेश्चन को रीड कर सकते हैं, ठीक है। तो बहुत बेस्ट और यूनिक डिटेल के साथ आंसर लिखिए, जिसका भी बेस्ट आंसर रहेगा वो कल आज का विनर्स रहेगा। कल मैं अनाउंसमेंट करूंगा तेईस अक्टूबर की करेन्ट अफेयर्स वीडियो में, इसलिए कल का वीडियो भी जरूर देखें आप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अक्टूबर 2018 में किस देश ने दुनिया के सबसे बड़े उभयचर विमान का परीक्षण किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन सी चाइना, ठीक है, ऑप्शन सी चीन। आपको बता दें कि चीन ने स्वदेशी डिजाइन और उभयचर विमान ए जी सिक्स हंड्रेड जो कि दुनिया का सबसे बड़ा उभयचर विमान है, बीस अक्टूबर को सफलतापूर्वक टेक ऑफ और लैंडिंग परीक्षण किया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, बिजली की लागत कम करने के लिए कौन सा देश मानव निर्मित चंद्रमा लॉन्च करने की योजना बना रहा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी चीन, ठीक है। देखिए आपको पता है चीन के वैज्ञानिक 2020 में एक आर्टिफिशियल मून लॉन्च करने जा रहे हैं जो शहरों में स्ट्रीट लैम्प की जगह काम करेंगे। ऊंचाई कम होने से आर्टिफिशियल चांद असली चांद से आठ गुना ज़्यादा चमकदार होगा। तो बिजली की लागत कम करने के लिए कौन सा देश मानव निर्मित चंद्रमा लॉन्च करने की योजना बना रहा है? चाइना, ऑप्शन बी राइट है।
अगला क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, पर्ल नदी डेल्टा किस देश में स्थित है? पर्ल नदी डेल्टा स्थित दोस्तों चीन में। मैंने आपको बताया था कि पर्ल नदी डेल्टा अक्टूबर दो अठारह में खबरों में बना हुआ है, क्योंकि दुनिया का सबसे लंबा समुद्र पुल Hong Kong Zhuhai Macao bridge, Hong Kong Zhuhai Macao bridge अक्टूबर 2018 को यातायात के लिए खोला गया है। बता दें यह पुल 55 किलोमीटर लंबा है, ठीक है, 55 किलोमीटर लंबा है, जो कि दुनिया का सबसे लंबा समुद्री पुल है। तो ये आपको याद रखना है, पर्ल नदी डेल्टा में ये बनेगा चीन में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत जापान के बीच धर्म गार्जियन दो अठारह संयुक्त सैन्य अभ्यास निम्नलिखित में से किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, मिजोरम में, ऑप्शन बी। देखिए आपको बता दें कि भारत और जापान सैन्य सहयोग को बढ़ावा देने के लिए प्रथम संयुक्त सैन्य अभ्यास धर्म गार्जियन दो अठारह का आयोजन मिजोरम में करेंगे। इस सैन्य अभ्यास से पारंपरिक समझ विकसित करने और एक दूसरे की सेनाओं के प्रति सम्मान भाव उत्पन्न करने में काफ़ी मदद मिलेगी। चलिए अगला क्वेश्चन दे, आप देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर। मैंने क्वेश्चन जो पूछा था, निम्नलिखित में से किस देश ने दुनिया के सबसे बड़े मानव रहित परिवहन ड्रोन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? किया चाइना ने। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया है। अब देख लेते हैं आज का सवाल क्या, आज का क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का सबसे ऊंचा तिरंगा कहाँ फहराया गया है? तो आपको कमेंट बॉक्स में आंसर लिखना दोस्तों। इसके साथ साथ जो मैंने आज के कॉन्टेस्ट, यदि आपका हंड्रेड नोट्स है तो उसका भी आंसर आप जरूर लिखें डिटेल में। यदि आपने पूरा वीडियो नहीं देखा है तो पूरा वीडियो जरूर देख लें, वहाँ पे मैं आपको वीडियो में बीच में पूछा हूँ करेंट अफेयर्स के पाँच सवाल। ठीक है दोस्तों, तो कल की वीडियो आप जरूर देखिए, नाम अनाउंसमेंट करूँगा। और आज के जो विनर्स हैं आर्ची जी, आप हमें मेल ज़रूर करें, ठीक है। और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए इस पीडीएफ फाइल के लिए, साथ ही Instagram पे फॉलो कर लीजिए आप हमें Online Study Point नाम से आईडी है, Facebook page Like कर लीजिए, ठीक है दोस्तों। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए, रिवीजन जरूर करिए। जय हिंद, जय भारत।